यूक्रेन के साथ प्लैक सी अनास डील तोड़ने के बाद रूस ने यूक्रेन में हवाई हमलों से कोहरा मचा रखा है यूक्रेन की राजधानी कीव और अन्य शहरों में दिन ढलने के बाद ऐसा लगता है कि कब और कहां अगले ही पल रूसी मिसाईल आकर गिर पड़े और यही वज़े है कि यूक्रेन के तमाम शहर हवाई हमलों के डरावने साइरनों की आवाज से हूँज रहे हैं और अब इसी कड़ी में रूस ने यूक्रेन के पश्चमी इलाके के लवीव और उत्तर पश्चमी इलाके के वॉलिन शहर पर ताबर तोड बंबारी की है इन इलाकों में लगातार आस्मान से रूसी मिसाईले कहर बर पा रही है रूस ने हाल ही में लवीव में एक बड़ा हमला किया है जिसमें बड़े पैमाने पर नुकसान की खबर है दरसल रूस ने लवीव पर जो मिसाईल दागी थी वो एक इमारत पर आगिरी जिसमें कई लोग खायल हुए है इस हमले में 100 रिहाईशी अपार्टमेंट तबहा हो गए है हाला कि शुरुवात में लवीव के गवर्नर मैकसिम कोजिस्की ने कहा था कि रूसी मिसाईलों का एक समूँ इलाके की तरफ बढ़ रहा है इसके अलावा लवीव के लुश चहर में रूस के हवाई हमलों में कम से कम दो लोग खायल हुए है ये इलाका भी वोलिन रीजन में आता है जो पोलेंड बॉर्डर के बिलकुल पास है वहीं युक्रेन के दक्षिन पश्चिम में नीपो पैत्रोक्स में रूसी हमले में कम से कम एक व्यक्ति घायल हुआ है और इस सब के बीच युक्रेन में सुबह के तर के दो बजे से हवाई हमलों के अलर्ट भी जारी किये गए थे जिसके बाद एक के बाद एक ये हमले हुए इसके लावा युक्रेन के पश्चमीक मेलेंस्की में भी धमाकों की आवाजे सुनाई दी है स्थानिय सेन्ने प्रशासन ने भी धमाकों की पुष्टी की है आपको यहाँ पर ये बताना जरूरी होगा जुलाई 2023 तक लवीव शहर ज्यादतर रूसी हमलों से बचा रहा था लेकिन जुलाई में रूस ने लवीव शहर पर एक मिसाईली हमला किया था जिसमें साथ लोगों की जान चली गई थी और बड़ी बात ये है कि लवीव शहर नेटो बॉर्डर के पास है जो फ्रेंट लाइन से काफी दूर है लेकिन लवीव शहर पर मंगलवार की राज जो हमला हुआ वो युक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद अभी तक का सबसे बड़ा हवाई हमला था